हिना खान का कैंसर खतरनाख हट तक भड़ चुका है करनी पड़ेगी इनकी ब्रेस्ट रिमोवल सरजरी हलो एवरिवन बायोग्राफिस केव में आप सबी का स्वागत है दोस्तो इस वीडियो में हम आपको हिना खान की ब्रेस्ट रिमोवल सरजरी के बारे में बताएंगे अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हैं तो हमारे चैनल बायोग्राफिस केव को सब्सक्राइब कर दें तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं जैसा कि आप सबी जानते हैं कि हिना खान ने समय ब्रेस्ट कैंसर जैसी घंबीर बिमारी से जूज रही है लेकिन वो इससे बहुत हिमत से लड़ रही है हिना ने अपने फैन्स को बताया कि वो ब्रेस्ट कैंसर के थर्ड स्टेज पर है ये खबर जैसे ही सामने आई तो फैन्स हो गए हैं बेहत परेशान हिना खान की मुधारपी सेशन करवा चुकी है और उस सेशन से इनके काफी साइड अफैक्स भी सामने आए है इन्होंने हाल ही में अपनी एक वीडियो अपने फैन्स के साथ शेयर की है सभी का देहान इनके अंडराम के पास लेगे निशान पर गया ऐसे में सभी लोग इन्हें धेर सारी द्वाएं भी दे रहे हैं बताया जा रहा है कि हिना खान की बाड़ी में कैंसर काफी हद तक फैल चुका है और मॉस्टली ब्रेस्ट कैंसर के थर्ड स्टेज पर ब्रेस्ट को रिमूव कर दिया जाता है और रिपोर्ट्स के अनुसार डॉक्टर्स भी हिना खान को ब्रेस्ट रिमूवल सर्जी का कह चुके हैं पिछले समय में जब अडवांस टेकनालोजी नहीं थी तो किसी भी महिला को जब कैंसर होता था तो कैंसर के थर्ड या फोर्ड स्टेज पर इनकी ब्रेस्ट को रिमूव कर दिया जाता था लेकिन टेकनालोजी आने के बाद अब उतना ही ब्रेस्ट को रिमूव किया जाता है जितने पार्ट पर कैंसर होता है लेकिन अगर कैंसर ज्यादा फैल जाए तो पूरा ब्रेस्ट भी रिमूव किया जा सकता है और हिना खान का कैंसर इस समय बहुत ज्यादा फैल गया है इस वज़ा से कहा जा रहा है कि इनका पूरा ब्रेस्ट रिमूव किया जाएगा और फिर इसके बाद इन्हें न्यू ब्रेस्ट इंप्लांट कर दिया जाएगा लेकिन ये प्रोसीजर बहुत लंबा है और इसके लिए टाइम भी बहुत ज्यादा लगता है बता दें कि हिना खान को भी डॉक्टर्स ने ब्रेस्ट रिमूवल सरजरी रुकमेंट की है हलांकि वो किमोधारपी करवा रही है लेकिन ये प्रोसेस बहुत स्लो है हिना खान का ब्रेस्ट कैंसर थर्ड स्टेज पर है इसलिए डॉक्टर्स ने ने breast removal surgery का बोला है और बताया जा रहा है कि हिना खान इस बारे में सोच विचार भी कर रही है अब देखना ये है कि क्या हिना खान ये surgery करवाती है और आखिर कब तक वो इसके लिए अपनी हिम्मत को जटा पाएंगी जैसे ही ये खबर सामनी आई है तो फैन्स इस बात को जानकर बेहत परेशान हो गए है और वो हिना खान के लिए धेर सारी prayers भी कर रहे हैं कि वो जल से जल ठीक हो जाएं तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही आप इस बारे में क्या कहेंगे हमें कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा वीडियो अच्छी लगिए तो वीडियो को लाइक कर दें आप सबसे रुक्वेस्ट है कि कॉमेंट सेक्शन में हिना खान के लिए prayers लिखना मत भूलिएगा इसकी साथ ही हमारे चैनल Biographies Cave को सबस्क्राइब कर दें और बेल आइकन पर भी क्लिक कर दें ताके हमारी हर नहीं आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल से जल मिल सके तो देखते रहे है Biographies Cave